देखा दोस्तों, आज मैं न ये चूनी है, जो रहर के दाल हम लोग दरते हैं न तो भूसी में ये चूनी निकलता है, मतलब ये रहर का कुटा हुआ छोटा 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 ये भूसी में रहता है, ये रहर का दाल है तो हम लोग जब भोसी साफ करते हैं ना तो मैं इसमें से भोसी साफ करने के बाद ये निकालते हैं इसका रोटी बनाने के लिए तो इसको बोलते हैं चूनी, तो आज मैं चूनी का रूटी बनाने जा रहे हुँ दोस्तों आप लोग देखते रहना, यह तो एसे दिखा रहे हुँ आप लोगों को अभी मैं यह इसके पास आ रही हूँ यह मैं भीगा चुकी हूँ, दो की अच्छी तरह से भीगा चुकी हूँ, भीगाने के बाद अभी मैं इसमे इसमें मैं चूनी का रोटी बनाऊंगे, इसको आधा घंटा भीगाने, मैं मतल़ आधा घंटा नहीं, बीस मिनट तो भीगाना पड़ता है मेरा अच्छी तरीके से फूल गया है और इसके बाद इसमें इसमें मैं दो कटी हुई प्याज डालूँगी दो कटी हुई प्याज और लेसुन की कलिया इसमें ज्यादा ना लेसुन प्याज रहता है तो तभी बहुत अच्छा लगता है खाने में अपना लेस one डाल दिए घरी मीर्चा 3-4 री मीर्चा है यह डाल दिक ईसको डालने के बाद दोस्तूँ अभी में आज ले रहे हैं इसमें dłulations मैं आटा ले अपना हो गया है आणा भी हो गया है अब इसमें हम सब अब इसमें सब मिक्स करूंगे लासून प्याज और हरी मिर्चा इसमें भी हल्दी डालूंगे अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डालूंगे स्वाद अनुसार नमक दोस्तों कभी भी ना चूनी का रोटी खाने का मन करता है ना तो ऐसे ही बना के खाने का बहुत अच्छा लगता है और बहुत टेस्टी लगता है दोस्तों तो मेरा वीडियो ऐसे देखते रहना इसके साथ इसके साथ अभी मैं चटनी बनाऊंगी तो पहले मैं ये रोटी अपना रेडी कर लूँगी रोटी रेडी करने के बाद तब मैं चटनी के पास चलूँगी आप लोगों को बताऊंगे कि चटनी किसी भी चीज का चटनी बना के आप खा सकते हो इसके साथ वो अच्छा ही लगेगा देखो दोस्तों ये मेरा डो रेडी हो चुका है मेरा डो एकदम रेडी हो चुका है इसको मैं रेडी कर ले हूँ अभी मैं चलती हूँ, तवे के गैस के पास, तवा रख दी हूँ, गैस ओन करने जा रहे हैं, मेरा गैस ओन हो गया है, अभी मैं ये लाल हो, मतलब ये तवा मेरा लाल होएगा, तब तक मैं इसके पास आ रही हूँ, इसको मैं तब तक मैं इसके पास आ रही हैं, ये मैं ना छ चोटा चोटा बनाऊंगी और यह पानी लगाके बनाऊंगी यह पानी है ना ऐसे पानी लगाऊंगी फिन ऐसे इसको बनाऊंगी चोटा चोटा बनाऊंगी मैं यह खाने में ना अबधे और नोसं बहुत अच्छा अच्छा लगता है जोटा टे लागता है यह बहुत मांन करता है खाने मतलब खाने के लिए न ये बहुत मान करता है तो इसको इसतर चोटा बनाऊंगी चोटा चाहे बड़ा बड़ा भी बंसकता इसी बात नहीं है बड़ा भी बनाऊंगी तो इसको मैं छोटा ही बना रहे हूं उसके बाद मैं आपको दिखाती हं तो भुश्य देखो दोस्तों अभी मेरा भी तवापी यह लाल हो रहा है अभी मैं इसको फिंसे रेडी करने जा रहे हूं तो यह मैं थोड़ा मोटा और बड़ा बनाऊंगी यह मोटा बड़ा बनाने से ना खाने में ना मेहनत लगता है इसको बनाने में दोस्तों मेहनत लगता है टाइम जाता है लेकिन ख इसको बहुत अराम से बना जाता है और इसको पकाने में टाइम लगता है दोस्तों पकाने में तो बहुत टाइम लगता है बहले से टाइम लगता है ताइम भले से लगता है मगर खाने में बहुत अच्छा लगता है अमेशा मन करता है इसको खाने का तो अभी मैं इसको रखन रही हो अब यह गई स्वान करूंगी इस मेरा हो गया है अभी मैं इसको ना इसको मतलब कम आच में इसको अच्छे से पकाएंगे बहुत अच्छे से इसको पकाना पड़ेगा तो टाइम तो लगता है मेहनत भी लगता है ताइम तो बहुत ज्यादा लगता है इसको पकाने मे अब यह मेरा पका रहा है अभी ऐसे ही इसको भी मैं शेखूँँगे ऐसे लाल करके तो उसके बाद चूणी का रोटी बना चूखी हूं चूनी का रोटी बन गया है बहुत टाइम लगता है इसको पकाने में क्योंकि मोटा रहता है तभी अच्छा लगता है क्योंकि मोटा रहता है तभी अच्छा लगता है खाने में मेरा चूनी का रोटी बन के रेडी हो चुका है अभी मैं चल रही हूँ चटनी के पास तो इसके साथ मैं इसके साथ मैं पुदीना की चटनी बनाऊँगे और चटनी में क्या पढ़ेगा पुदीना टमाटर लासुन की कलियां दो हरी मिर्ची अभी मैं इसमें सब सब तोड़ की डालोंगे तोड़े के डालने के बाद इसको मैं चटनी पीस चुकी हूँ, चटनी पीस रहे हूँ, इसमें टमाटर डालूंगे, सब धो के मैंने अच्छे तरीके से रख चुकी हूँ, पुदीना कट करूँगे, पुदीना कट करने के बाद मैं चटनी बना के आप लोगों को देखाती कि चूनी का रोटी पुदिना की चटनी कितना अच्छा और टेस्टी लगता है खाने में इसमें स्वाधनुसार नमक डाली हुए स्वाधनुसार नमक हो गया अभी मैं इसको पीस के आप लोगों को दिखाते हूं कि आप लोगों को पीसने के बाद आप लोगों को दिखाते हूं कि चूनी का रोटी पूदिना की चटनी कैसे बनता है देखा दोस्ता, चटनी मेरा रेडी हो चुका है, चटनी मेरा पीस चुकी हो हुए, यह मेरा चटनी एग दम रेडी है, अभी यह सब सफ करने चल रहे हूँ, तो ये चूनी का रोटी और पुदीना की चट्नी खाने में तो बहुत टेस्ट लगता है दोस्तों तो ये ना सर्दियों के टाइम खाएं और बताएं कमेट में तो जरूर बताएगा कि ये मतलब पुदीना की चट्नी और चूनी का रोटी मेरा कैसा लगा है तो दोस्तों कभ कोई भी अगर खाने कमन करे न तो मुझे हैं मतलब चुनी नहीं मिला तो रहर दाल भी जा के आण excited कि यौंट असको मिक्सर में पीश के भी हम बना सकते हैं चुनी का रोटी तो आज मैं चुनी का रोटी बाया हुँ तो मेरा वीडियो अच्छा लगे तो सेर करना, लाइक करना, सेर करना, सस्क्राइब दो जरूर करना दूस्तों, थैंक यू दोस्तों